नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दूब घास के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दूब घास को लेकर एक महतुपूर्ण जानकरी देने वाले हैं और जिसमें आपको बताया जा रहा है कि दूब घास का किस प्रकार से शारीरिक फाइदे भी होते हैं और किस-किस लिहास से यह काम में आ सकती है दोस्तों अधिकांश लोगों को दूब घास के केवल अध्यात्मिक लाब पता होते हैं इसके स्वास्त लाबों की कोई जानकरी नहीं होती है लेकिन दूब घास के रस के बहुत से स्वास्त लाब होते हैं इसके रसका उपभूख करने से पेट की बहुत सी समस्या है जिनमें की पेट की अलसर भी शामिल है इनके उपचार करने में भी मदद मिलती है दोस्तों ये शरीर में मौझूद विशाक्तता को भी दूर करता है सभी लोग दूब घास के बारे में जानते हैं लेकिन इसके स्वास लाभ हो से अन्विग्य होते हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं दूब घास के कुछ महतुपूर्ण फाइदों के बारे में दोस्तों आप दूब घास से इश्वर को खुश करने के साथ ये अपने स्वास को भी ठीक रख सकते हैं, दूब घास के फाइदे मदू में कंट्रोल करने के लिए जाना जाता है, हाली के कुछ अध्यनों से पता चला है कि दूब घास में हाइपो गलाइसेमिक प्रभाव होत सकता है, नेम के पत्ते के रस के साथ दूब घास के रस का उपभोग करने पर ये शरीर में रक्त शरक्रा के इस्तर को सामान्य करने में मददगार होता है, इसके अलावा दोस्तों ये मोटापे को दूर करने में भी फायदे मन्द होती है, जी हां, आप मोटापे को दूर कर आप अपने वजन को कम करने के लिए नियमित रूप से दूब घास का उपभोग कर सकते हैं इसके लिए आप दूब घास से निकाले गई रस की तीन चम्मच मातरा में चार से छे काली मिर्च और एक चुटकी जीरा पाउडर का उपयोग करके काड़ा बहिया बना सकते हैं और इस काड़े का नियमित रूप से दिन में दो बार न लिए दूब घास का इस्तमाल किया जा सकता है इसमें ऐसे पोशक तत्व और एंटी ओक्सिडेंट मोजूद होते हैं जो आपकी प्रतिरक्षा तंत्र को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं दूब घास में बायो रसाइनिक योगिक होते हैं जिसे सिनोडोन डेक्टोलो अशेया द्योगा जए हैं यह इस कि में एरशबाहा को अनूकुलीट करें दोस्तों दूब घास की एंटि वाइरल और एंटी माइक्रोबियल गतिवीदी प्रती रक्षा स्वास्त को बढ़ावा देने और विविन बीमारियों के विरुद शेरीर की साहिता कर सकती है इसके लाओ दोस्तों कॉंस्टिपेशन के इलाज में भी ये काफी फायदेमन मानी जाती है क्या आप पेट से संबंदित किसी समस्या से परिशान है अगर ऐसा है तो आप इसका प्राकरतिक उपचार कर सकते हैं इन प्राकरतिक उपचारों में दूप घास का प्रमुग स्थान होता है जी हां दोस्तों इस ओजडी जडी बूटी का उपयोग करने पर कबजिसे राहत मिल सकती है पानी के साथ दूप घास का रस पीने से शरीन में मौझूद विशाक्त पतारतों को बाहर निकालने में काफी ज़दा हेल्प मिलती है जिससे यह ACIDITY की समस्या को कम करने के साथ ही मलतियाग को आसान बनाता है इसके अलावा दोस्तों रक्त की शुद्धी के लिए भी काफी फायदे मन्द होती है जी हां आपके शरीर को हमेशा शुद्ध रक्त की आवशक्ता होती है यदी रक्त में किसी प्रकार के अशुद्धी होती है तो यह आपके शरीर में कई स्वास समस्याओं का कारण बन सकती है ऐसे में दोस्तो दूब घास का उपयोग करके आप अपने रक्त को शुद्ध कर सकते हो महिलाओं के स्वास के लिए भी काफी फाइदेवन बानी जाती है और इसका खास उपयोग पाचन प्रक्रिया के लिए भी किया जाता है खराब पाचन तंत्र विबिन स्वास समस्याओं का कारण होता है अस्वस्त कर भोजन और भीमारियों की सव्वेदन शिल्ता के कारण उम्र के साथ पाचन और पेट से संबंदित अन भीमारिया एक आम बात होती है लेकिन इन सभी समस्याओं से चुटकरा पाने के लिए आप दूब घास का उप्योग कर सकते हैं तो दोस्तों ये थे दूब घास के कुछ चमतकरी फायदे लेकिन इसके कुछ साइड़ वेक भी हो सकते हैं जिनको भी जानना आपके लिए जरूरी है तो चलि जानते वो क्या है दोस्तों वास्तव में तो दूब घास एक ओषधी है ज मों में जंजनाट, दातों में दर्द, तोचा में जलन और लाल चकते जैसी समस्याई देखने को मिल सकती है अगर आप बहुत ज़्यादा मातरा में इसका सेवन कर लेते हैं तो इसलिए आप बहुत ही कम मातरा में क्योंकि अगर बहुत ही कम मातरा में किसी भी ओज़्दी का जाए तभी वह ओजदी होती है लेकिन अगर जादा मात्रा में आप इसका यूज कर लेते हैं जादा फाइदा पाने के लिए तो यह नेगेटिव वे में काम कर सकती है तो इस बात का आप विशेश रूप से ध्यान रखें तो दोस्तों यही थी संपोर्ण जानकारी दूब जानकारी पसंद आयोगी अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें शेर करें तक कि और लोग भी इस जानकारी को समझ पाएं और अगर आप लोग नहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेला आइकन को ज़र दमाएं धन्यवाद उस्टू